इस प्रक्रिया से शुरू करें ड्राइफरूट्स का बिजनिस, कम लागत में होगा अधिक मुनाफ़ा आज के समय में लोगों में अच्छी सेहत के लिए जागरुकता काफी बढ़ गई है, इसलिए खान पान की चीजों पर भी अधिक ध्यान दिया जा रहा है ऐसे में पिछले कुछ सालों से देखा जा रहा है कि मार्केट में ड्राइफरूट्स की अधिक मांग बढ़ती जा रही है ना सिर्फ भारत में बल्कि विदेश में भी ड्राइफरूट्स की बिक्री अधिक होती है यदि आप Dry Foods का बिजनस करना चाहें तो आप कुछी दिनों में इसमें अच्छा खासा पैसा कमा सकते हैं आज हम आपको इस वीडियो के जरिये बताना चाहेंगे कि आप इस बिजनस की शुरुआत कैसे कर सकते हैं इसमें लागत कितनी लगेगी और आप इस बिजनस में महीने में कितना मुनाफ़ा कमा सकते हैं तो आएए जानते हैं इस बिजनस की सही प्रक्रिया सबसे पहले तो हम ये जान लेते हैं कि Dry Foods का बिजनस होता क्या है Dry Foods वो होते हैं जिसके अंतरगत बाधाम, पिस्ता, काजू, मुंभली, अक्रोड, छुवारा, मुनक्का, किश्मिश, सूखा अंजीर, मखाना जैसी अन्य चीजे शामिल होती हैं बता दें कि Market में Dry Foods की Selling दो तरह की होती हैं पहली वो जिसमें Dry Foods खुले हुए मिलते हैं और दूसरी वो जिसमें Dry Foods डिब्बे में पाक किये हुए मिलते हैं Market में पाक की हुए Dry Foods की अधिक माग है, Dry Foods को सूखे मिवे के नाम से भी जाना जाता है Market में ऐसी कई सारी कंपनिया हैं जो Dry Foods को एक ब्रैंड बना कर बेच रही हैं किसे भी बिजनस की शुरुबात करने से पहले आपको ये जरूर जान लेना चाहिए कि ये बिजनस आपके लिए और और लोगों के लिए कितना फायदे बन होगा तो आईए जानते हैं Dry Foods से होने वाले फायदों के बारे में Dry Foods दिमाग को मजबूत बनाई रखने के काम आते हैं Dry Foods का सेवन करने से Blood Circulation अच्छा रहता है इसके सेवन से आप Heart Attack की खतरे से बाहर रहते हैं इसके अलावा Dry Foods आपको Cancer जैसी बड़ी बीमारी से दूर रखता है Dry Foods के जरिये वजन भी कंट्रोल किया जा सकता है बता दें, बादाम में Fiber, Omega 3, Omega 6, Magnesium, Potassium, Calcium जस्ता जैसे महत्वपूर्ण तत्व होते हैं जो शरीर के लिए काफी लाबदायक होते हैं इसके अलावा पिस्ता, काजू, अक्रोट, मखाना जैसे सारे Dry Foods के अपने कुछ बहतरीन फायदे होते हैं जो सेहत के लिए काफी लाबदायक रहते हैं इस बिजनस को शुरू करने से पहले जरूर जान ले इससे चुड़ी कुछ खास बात हैं बिजनस के लिए सही स्थान का चुनाब आपको पता लगाना चाहिए कि जिस जगा आप अपना बिजनस शुरू कर रहे हैं उसके आसपास पहले से ही कोई Dry Foods की दुकान तो नहीं है यदि है भी तो वो किस तरह कमाल बेच रहे हैं ये सब देखते हुए आपको अपनी दुकान में अच्छी कॉलिटी और अलग-अलग प्रकार के Dry Foods रखने होंगे इसके अलाबा आप इस बात का पता करने की कोशिश करें कि मार्किट में जिस व्यक्ति की पहले से ही Dry Foods की दुकान है क्या उसकी कमाई अच्छे से हो पा रही है या फिर नहीं मतलब ये है कि जिस जगे आप अपने बिजनस की शुरुबात करने बाले हैं उस जगे की अच्छे से रिसर्च कर लें ताकि भाविश्य में आपको अपने बिजनस में किसी भी तरह का नुकसान न जहिलना पड़े कितना करना होगा इस बिजनस में निवेश Dry Foods का बिजनस करने के लिए आपको सबसे पहले मार्किट में इसकी सही खीमत की बारे में जानना होगा सही रिसर्च के बाद ही आप इस बात का अंदाजा लगा सकते हैं कि आपको किस लेवल पर इस बिजनस की शुरुआत करनी है वैसे तो इस बिजनस को आप कम से कम 50,000 रुपे में भी शुरू कर सकते हैं इसके अलावा आप अपने बजट के हिसाब से भी तैय कर सकते हैं यदि आप पचास हजार से ज़्यादा खीमत लगाना चाहते हैं तो इसमें कोई बुरी बात नहीं है लेकिन कोशिश करें कि शुरुआत में ज़्यादा पैसा ना लगाएं पहले कम निवेश करें फिर देखें कि market में इसकी कितनी value है इसके बाद ही ज्यादा से ज्यादा निवेश करें बता दें कि सर्दी के मौसम में ड्राइफरूट्स के अधिक मांग होती है लेकिन इन ही dry foods को box में अच्छी तरीके से बेच रहे हैं तो इनकी आपको अधिक कीमत मिल सकती है इतना ही नहीं बलकि packing किये हुए dry foods की market में भी अधिक मांग होती है क्योंकि ज्यादा तर लोग खोले हुए dry foods की जगा pack किये हुए dry foods लेना ज्यादा पसंद करते हैं इसके लिए आपको dry foods की packing पर अधिक ध्यान देना होगा dry foods की quality की साथ साथ आपको box की बनावट पर भी ध्यान देना होगा वो इसलिए क्योंकि जितनी ज़्यादा आकशक आपकी packing होगी उतनी ही ज़्यादा आपके माल की selling होगी वो कहते हैं न कि जो दिखता है वो बिखता है बस यही नीती आपको अपने इस business में भी अपनानी होगी आपको सिर्फ इसे उपर से अच्छे से नहीं सजाना है बलकि अंदर dry foods की quality भी अच्छी होनी चाहिए यदि आप इस business को छोटे पैमारे पर शुरू कर रहे हैं तो आपको अधिक लोगों की जरूरत नहीं होगी लेकिन आप बड़े पैमारे पर dry foods का business शुरू करना चाहते हैं तो इसके लिए आपको अपने सहयोग के लिए कुछ कारे करताओं की जरूरत लगेगी जितना ज्यादा माल आपके दुकान में होगा आपको उतने ही लोगों की जरूरत होगी बड़े पैमारे पर business के लिए आपको खरीब 10 से 12 लोगों की जरूरत पड़ेगी बिजनस के लिए license बिजनस है जिसमें आपको अधिक जोखिम नहीं उठाना पड़ता लेकिन कभी-कभी मौसम के अनुसार ड्राइफ रूट्स में कीड़े पढ़ने की संभावना रहती है ऐसे में आप बदलते मौसम के अनुसार इनकी पैकिंग पर ध्यान दें इसके लिए आप कुछ एंटिबाइटिक्स के जरिये अपने माल को सुरक्षित रख सकते हैं कैसे करें ड्राइफ रूट्स की मार्केटिंग किसी भी बिजनस का मुनाफ़ा उसकी मार्केटिंग पर तिका होता है आपके बिजनस की जितनी अच्छी मार्केटिंग होगी उतनी ही जादा आपकी कमाई होगी इसलिए बिजनस को लंबे समय तक चलाने के लिए और अच्छे मुनाफ़े के लिए आपको इसकी मार्केटिंग पर ज्यादा से ज्यादा ध्यान देना होगा इसके लिए आप पैंफलिट चपवा कर उन लोगों के बीच बढ़वा सकते हैं साथ ही मार्केट में जगा जगा अपनी दुकान के नाम से होडिंग लगवा सकते हैं बिजनस की और भी अच्छी मार्केटिंग करने के लिए आप सोशल मीडिया का सहारा ले सकते हैं इसके माधियम से आप अपने बिजनस के साथ ज्यादा से ज्यादा लोगों को जोड़ पाएंगे ना सर्फ इस बिजनस को अपने देश में बलके विदेश में भी पहला सकते हैं क्योंकि ड्राइफ रूट्स की मांग विदेशों में भी आदिक होती है ऐसे में आप सोशल मीडिया के माधियम से विदेश में भी अपने बिजनस की शुरुआत कर सकते हैं इसके हलावा आप इंस्टाग्राम, वाट्सेप और फेस्बुक जैसी साइट्स का भी इस्तिमाल कर सकते हैं इंसाइट्स पर आप अपने बिजनस से जुड़ी सारी जानकारी शेयर करें और अपने बिजनस पेज को अपडेट करते रहें कितनी होगी कमाई ड्राइफ रूट्स का बिजनस एक ऐसा बिजनस है जिसमें आप हर मौसम में मुनाफ़ा कमा सकते हैं ठंट के दिनों में इनके डिमार्ट ज्यादा रहती है लेकिन इसका ये मतलब बिल्कुल भी नहीं है कि बाकी के दिनों में इनकी बिक्री नहीं होटी ड्राइफ रूट्स का बिजनस एक सूखा बिजनस है जैसे आसानी से कहीं पर भी शुरू किया जा सकता है और इसमें कमाई भी अच्छी होती है यदे आपने चोटे पैमाने पर इस बिजनस को शुरू किया है तो आपको महीने में 30 से 40 हजार की कमाई हो सकती है यदे आपने बड़े पैमाने पर इस बिजनस को शुरू किया है झाल झाल